नमस्कार संस्कृत के प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Magnet Brains Hindi Medium पर। मैं पंकज तिवारी। जैसा कि मैंने आप लोगों से बोला था कि मैं बहुत जल्द आपको पर्यावरण के दूसरे भाग पर लेकर के चलूंगा, तो आज हमारी जो क्लास होने वाली है वो आज रहेगी पर्यावरण, जो हमारा पाठ चल रहा है पर्यावरणम, उसी का द्वितीय भाग हम लोग पढ़ने वाले हैं। लेकिन आप लोगों को मालूम है प्रथम भाग में हम लोगों ने पर्यावरण से संबंधित कुछ ऐसी घटनाओं पर चर्चा की थी कि पर्यावरण कैसे हमारा दूषित होता है, कैसे हमें पर्यावरण के लिए अपनी आत्मशक्ति और स्व अभिव्यक्ति का प्रयोग करना चाहिए। ध्यान रखिएगा, उस पर हम सारी चर्चाएं करेंगे। लेकिन आपको मैं बता दूं कि Magnet Brains के द्वारा कक्षा सातवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक की hindi medium और इंग्लिश मीडियम के बहुत ही सुंदर तरीके से शिक्षकों के मार्गदर्शन में और टीम के परिश्रम से बहुत ही अच्छे नोट्स तैयार हुए हैं। वो नोट्स आपकी परीक्षा में उत्कृष्ट और उत्तम अंक लाने में आपकी मदद करेंगे। तो जल्दी से आप संपर्क करिएगा। संपर्क करने के लिए आपको क्या करना होगा, जिस वीडियो से आप मुझे देख रहे हैं उसी के नीचे लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाएंगे तो आपको ई नोट्स और ई बुक्स की संपूर्ण जानकारी वहां से प्राप्त हो जाएगी। ध्यान रखिएगा, भूलिएगा नहीं। आज हमारी जो क्लास है उस पर हम चलेंगे। क्लास रहेगी कक्षा नौवीं संस्कृत शैमुषी प्रथमो भागः पर्यावरणम अनुवाद भाग दो। ध्यान रखें, भाग प्रथम में हम लोग उसी पर चल रहे थे और उन्होंने कहा कि हमें पेड़ की कटाई नहीं करना है और किस प्रकार से क्या करना चाहिए। लेकिन मनुष्य है, मनुष्य कहाँ इन सारी चीज़ों से चूकता है। कभी मनुष्य इन सारी चीज़ों से वंचित नहीं रहा, वो तो जानते हुए भी इन सारी चीज़ों को करता है। उसी प्रकार से तीसरे पैराग्राफ से और दूसरे भाग में ये हमको जानकारी दी जा रही है। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, परंतु स्वार्थ स्वार्थांधो मानवा तदेव पर्यावरणम् अद्य नाशयति। स्वल्प लाभाय जना बहुमूल्यानि वस्तूनि नाशयन्ति। जनाः यन्त्रागाराणां विषाक्तं जलं नद्यां निपातयन्ति, तेन मत्स्यादीनां जलचराणां च क्षण क्षणेनैव नाशो भवति। नदीजलमपि तत्सर्वथा पेयं जायते। मानवाः व्यापारवर्धनाय वनवृक्षान् निर्विवेकं छिद्यन्ति। तस्मात् अवृष्टि प्रवर्धते, वनपशवाश्च शरणरहिता ग्रामेषु उपद्रवं विदधति। शुद्धवायुरपि वृक्षकर्तनात् संकटापन्नो जायते। एवं हि स्वार्थान्ध मानवैः विकृतिम् उपगता प्रकृतिः एव सर्वेषां विनाशकर्त्री भवति। विकृतिम् उपगते पर्यावरणे विविधाः रोगाः भीषण समस्याश्च संभवन्ति। तत् सर्वम् इदानीं चिन्तनीयं प्रतिभाति।
ध्यान रखिएगा। अब यहां पर क्या-क्या चीजें बताई गई हैं, क्या-क्या चीजें यहां पर कही गई हैं, इसको एक बार हम पाठ कर लेते हैं और पाठ करने के बाद सारी चीजें हमें समझ में आ जाती हैं कि हमें क्या-क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। मैंने आपको इसलिए एक बार पढ़ करके दिखाया है कि आपको भी पहले पढ़ना चाहिए। कोई जटिल शब्द है, कोई कठिन शब्द है, कोई हमसे पढ़ते नहीं बन रहा है, तो उस पर हमें क्या करना चाहिए, अध्ययन करना चाहिए, पढ़ना चाहिए। क्योंकि हम जब बार-बार पढ़ते हैं तब इन सारी चीज़ों का स्वार्थ निस्वार्थ भाव से भावार्थ हमारे सामने आ जाता है। तो आपको ध्यान रखना है। तो इसके हम देखिए यहाँ से बात करेंगे, उन्होंने क्या कहा है ध्यान से इसमें देखिए, परंतु स्वार्थो अंधो, परंतु जो आज का मानव हमारा इतना स्वार्थ हो गया है, स्वार्थ में अंधा हो गया है। क्या हो गया? स्वार्थो अंधो मानवा। देखो स्वार्थांधो, स्वार्थ अपने स्वार्थ के लिए अंधा हो गया है कौन? बोले मानव। मानव अपने स्वार्थ में इतना अंधा हो गया है कि तत् एव पर्यावरणम अद्य नाशयति, वह आज पर्यावरण का नाश कर रहा है, पूरा मिटा रहा है। पर्यावरण जहां से सुरक्षित है उन सारी वस्तुओं को नष्ट करता जा रहा है। अपने स्वार्थ के प्रति मानव इतना अंध अंध में जी रहा है। देखिए उन्होंने कहा परंतु स्वार्थ अंधो मानव तत् एव पर्यावरणम अद्य आज नाशयति, नाश करता जा रहा है। स्व अल्प लाभाय, स्वल्प लाभाय, स्व माने स्वयं का, अल्प माने कम, थोड़ा सा भी उसको अगर अपना लाभ दिख रहा है तो स्व अल्प लाभाय, चतुर्थी विभक्ति यहां लगी हुई है, तो अपने छोटे से लाभ के लिए, ऐसा अर्थ निकलेगा कि अपने छोटे से लाभ के लिए जना बहुमूल्यानि वस्तूनि नाशयन्ति, अपनी बहुत ही मूल्यवान वस्तु का क्या कर रहा है, नाश कर रहा है। पर्यावरण को नष्ट करना, वृक्षों की कटाई करना, ये छोटी कोई ऐसी नहीं कि, लेकिन कहा जाए बहुमूल्यानि नहीं तो अमूल्य है ये, इसकी कोई मूल्य नहीं है। वृक्षों की कटाई करना, एक एक वृक्ष को पलने में कम से कम नहीं पंद्रह से बीस साल का समय लगता है, और वह अपने एक फर्नीचर बनाने के लिए उस पंद्रह साल के वृक्ष को क्या कर देता है, कट कर देता है। मान के चलिए आप दोबारा से वृक्ष भी लगा रहे हैं तो वह भी पंद्रह साल लगेगा उसको फिर से पर्यावरण में अपनी भागीदारी निभाने में। इसीलिए यहाँ क्या कहा कि जना बहुमूल्यानि वस्तूनि नाशयन्ति, लोग अपने बहुत मूल्यवान वस्तु का नाश करते जा रहे हैं। और जनाः यंत्रागाराणाम विषाक्त जलम, व्यक्ति, जनाः माने व्यक्ति, मनुष्य क्या कर रहा है कि यंत्रागाराणाम विषाक्त, यंत्रागाराणाम समझ रहे हैं ना, यंत्र आगार अर्थात जहां पर वस्तुओं का निर्माण हो रहा है, जहां पर आपकी ये मशीनरी सामान बन रहे हैं, फैक्ट्री हम जिसे कह सकते हैं, ठीक। तो यंत्रागाराणाम, यंत्रागारों के विषाक्त माने ऐसे विषयुक्त, विष में लिप्त ऐसे जलम माने जल को, ऐसे जल को क्या कर रहे हैं? नद्याम निपातयन्ति, नदियों में। नद्याम सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप लगा है, निपातयन्ति, मिलाते जा रहे हैं। बड़े बड़े नालाओं के द्वारा अपने से फैक्ट्री आदि से, यंत्रागारों से निकले हुए विषाक्त विष से युक्त जल को नदियों में क्या कर रहे हैं? मिलाते जा रहे हैं। तेन मत्स्यादि नाम जलचराणाम च क्षण नैव नाशो भवति, जिसके कारण से, तेन जिसके कारण से मत्स्य माने मछलियां आदि, मत्स्या नाम, मत्स्या नाम का मतलब मत्स्य आदि नाम, मछली आदि, आदि नाम जलचराणाम, जितने भी जलचर हमारे छोटे छोटे जीव जंतु हैं, मल, मछलियां और जलचर जितने भी है, वह क्षणे नैव, एक क्षण भर में ही, क्षण भर, क्षण भर में ही क्या हो जाते हैं? नाशो भवति, नष्ट हो जाते हैं। मतलब विषाक्त जल जो फैक्ट्रियों के द्वारा और यंत्रागारों के द्वारा जो निकला हुआ एक ऐसा दूषित जल है जो नदियों में मिलने से नदियों की मछलियां और उसमें रहने वाले छोटे छोटे जलचर, उनका क्या हो जाता है? नाश हो जाता है। नदी जलम अपि तत्सर्वता अपेयम जायते, नदियों का जल भी क्या हो रहा है? तत्सर्वतम, उससे हमेशा हमेशा के लिए अपेय होता होता जा रहा है, मतलब हम पी नहीं सकते। अपेय, पेय मतलब पीने योग्य और अपेय का मतलब ना पीने योग्य, जायते माने हो गया है। मानवाह व्यापार वर्धनाय, मानवाह माने मनुष्य, मानवाह मतलब मनुष्य और व्यापार वर्धनाय अपने व्यापार को बढ़ाने के लिए, वर्धनाय वृद्ध धातु है बढ़ने के अर्थ में, व्यापार मतलब बिजनेस, अपने व्यापार को बढ़ाने के लिए वन वृक्षान, वन के वृक्षों को, द्वितीय विभक्ति का बहुवचन लगा हुआ है, और तो यहां पर आपको वन वृक्षों को, वन के वृक्षों को निर्विवेकम छिद्यंती, बिना सोचे समझे। निर्विवेकम का मतलब विवेक पूर्ण मतलब सोच समझ करके, और निर्विवेक का मतलब बिना सोचे समझे, छिद्यंती मतलब काट देते, काट देते हैं। तस्मात अवृष्टि प्रवर्धते, जिससे जल वर्षा पर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है, जिसे हम कहते हैं जिससे सूखा पड़ने लगता है, वृष्टि नहीं होती। क्यों? वृक्षों का मूलभूत योगदान होता है वृष्टि कराने में, मानसून बनाने में वृक्षों का, पर्वतों का, पठारों का बहुत बड़ा योगदान होता है। और जिस कारण से वृक्ष की कटाई होने से तस्मात् आवृष्टि प्रवर्धते मतलब सूखा बढ़ता है। वन पशवश्च शरण रहिता, और चा माने और, वन पशु, और वन पशु क्या हो जाते हैं? शरण रहित हो जाते हैं। भाई वृक्ष कट जाएंगे, वन पशु कहां जाएंगे?
जंगल में रहने वाले जो जीव जंतु हैं वो कहाँ जाएंगे? तो उन्होंने कहा शरण रहिता, शरण रहित हो जाने के कारण ग्रामेषु उपद्रवम विदधति। गांव में जाकर के बोले आज इस गांव में शेर के द्वारा हमला किया गया है, आज इस गांव में तेंदुए के द्वारा हमला किया गया है। अब जो जंगल में रहने वाले जीव जंतु वहां पर उनको जब वन नहीं मिल रहे हैं, कोई जीव जंतु नहीं मिल रहा है खाने पीने के लिए, उनको उनकी सामग्री नहीं मिल रही है, तो वह जाकर के गांव में जाकर के क्या कर देते हैं, उपद्रव मचाते हैं, हमला कर देते हैं। शुद्धम वायुरपि वृक्ष कर्तानाथ संकटापन्नो जायते। और शुद्ध वायु भी, और जब वृक्ष नहीं रहेंगे तो शुद्ध वायु भी वृक्ष कर्तनाथ, वृक्षों के काटने से शुद्ध वायु भी क्या है, अब संकट में जायते, संकट में पड़ गई। शुद्ध वायु का कोई भी मोल नहीं है। अब आजकल तो क्या है, कूलर पंखे चलने लगे, बस उसी की हवा ले रहे हैं, एसी की हवा ले रहे हैं, शीत यंत्रों की हवा ले रहे हैं, लेकिन शुद्ध वायु की। पहले का समय क्या था कि शाम को सुबह से देखो तो शीत लहर चल रही है, वृक्षों के नीचे लोग बाग बैठ कर के अपना समय निकालते थे, वो एक शुद्ध वायु थी। और एवं ही स्वार्थ अंधो, एवं ही स्वार्थ अंध मानवई, और अपने स्वार्थ में अंधे मानवों के द्वारा विकृतिम उपगता प्रकृति, स्वार्थ में अंधे होने के कारण उन मानवों के द्वारा विकृतिम उपगता प्रकृति, हमारी प्रकृति क्या होती जा रही है, विकृत होती जा रही है, परिवर्तित होती जा रही है। एवं सर्वेषां विनाश कर्त्री, इसी से पूर्व सभी जितना भी विनाश हो रहा है उसके कर्त्री माने कर्ता कौन है, सब मानव भवति, मानव होते हैं। विकृतिम उपगते पर्यावरणे विविधा रोगा, और जैसे ही हमारी प्रकृति विकृति हो, विकृत रूप में जाती है, मतलब दूषित हो जाती है, तब पर्यावरणे विविधा रोगा, पर्यावरण में विविध प्रकार के अनेक प्रकार के रोग उत्पन्न जन्म लेते हैं। भीषण समस्या, और भीषण समस्या का हमें क्या करना पड़ता है, संभवती, भीषण समस्याएं आती हैं और हमें उनका सामना करना पड़ता है। तत्सर्वा इदानीम चिंतनीयम प्रतिभाति, और इसी वजह से इस समय हम सभी लोग चिंतन अवस्था में बैठे हुए हैं, सोचने वाली अवस्था में बैठे हैं और सोच रहे हैं। अच्छा, आपने देखा कि गत वर्षों में हम लोगों ने कितनी बड़ी समस्या का समाधान देखा है। गत वर्षों में अपना 18 में जाएंगे आप, 2018 में, 19, 20, यहाँ पर कोरोना का टाइम आया। अब वो कोरोना का टाइम क्यों आया? क्यों? क्योंकि उस आज भी कोई समस्या हमारी बहुत अच्छी सुलझी हुई नहीं है। कोरो ऐसे संकट आते हैं, कब आते हैं? अब जरूरी नहीं है कि कोरोना निकल गया है तो बोले आगे नहीं आएगा, और कोरोना से पहले भी कोई ऐसी बीमारी नहीं आई होगी, बहुत आती है। इनका एक समय होता है जब प्रकृति पर धीरे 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 कोई संचित होकर के बहुत एकत्रित हो जाती है, तब एक बार में फिर वो क्या है, बीमारी फूट करके घड़े जैसे फूटता है ना, तो ऐसे फूटती है। इससे पहले हैजा आया, टीबी आई, क्षय रोग आए, और ये क्या अब कोरोना आया। कोरोना अपने अपनी लाइफ में तो सबसे बड़ी बीमारी है ना ये।
देख लिया, पूरा विश्व बंद पड़ा है। ये है नहीं तो क्या ये पर्यावरण पर पड़ने वाला, हमारा पर्यावरण जब संतुलित नहीं रहेगा तो इसी प्रकार की भीषण से भीषण समस्याएं और रोगों की क्या होती है, उत्पत्ति होती है, जिससे मानव जीवन संकट में पड़ जाता है। और वास्तविकता यही है। लेकिन प्रकृति का इतना प्रकोप, इतनी विकृति में लगा हुआ है इंसान, आज अपने घर बनाने के लिए, अपने पर्यावरण को संतुलन रखने के लिए व्यक्ति एक मिनट भी नहीं सोच रहा है। घर बनाना है तो पीछे पेड़ लगा है, उसको बोले काट दो, घर बन जाना चाहिए, घर अच्छे से बन जाना चाहिए, पेड़ का कोई महत्व नहीं है। आपकी फैक्ट्री में बहुत अच्छी कार बना रहे हैं, आप बहुत अच्छा व्यवसाय कर रहे हैं, उसका जल नदियों में मिला करके नदियों का पानी दूषित कर रहे हैं, और यहां तो कह रहे हैं कि मैं बहुत अच्छा सफोला का रिफाइंड तेल बना रहा हूं, यहां तो मैं सरसों का ओरिजिनल क्वालिटी का तेल बना रहा हूं, लेकिन पता नहीं उसमें क्या-क्या मिक्स कर रहे हैं। उससे निकली हुई दूषित जो हमारा जल है वह नदियों में, न कूपों में, तालाबों में जाकर के मिला देते। ये क्या, इसका संरक्षण होना चाहिए। संरक्षण कैसे होगा? आपकी फैक्ट्री से निकला हुआ जो दूषित जल है उसको वहीं पर खनन करके, कुएं गड्ढा करके, गर्द करके उसमें डालना चाहिए, जिससे उससे संचित होकर के उससे निकले छन करके पृथ्वी के मार्ग से वह जाकर के पृथ्वी में समाहित हो। इस प्रकार का कुछ इसका पुनर्जल निकरण होता है, तो वो कार्य होने चाहिए। इसमें कुछ ना कुछ तो हम लोग योगदान दे सकते हैं, लेकिन नहीं, कोई इंसान इतना सोच ही नहीं रहा है। बस आज चलिए फैक्ट्रियों की बात करते हैं, बड़े-बड़े नगरों और शहरों की बात करें तो यही हमारे यहाँ मचा हुआ है, यही हमारे यहाँ कोई विकृति नहीं है। पर्यावरण को संतुलित रखने में किसी का कोई योगदान नहीं है। छोटी सी चीज से ले लो, जो हमारे यहाँ पर आते हैं, कचड़े डालने वाली गाड़ी आती है, गवर्नमेंट कर रही है, वो दरवाजे पर है, लेकिन हम उसमें भी नहीं डाल पा रहे हैं। क्यों नहीं डाल पा रहे? कष्ट होता है। आप नीचे रहते हैं, ऊपर रहते हैं, आप सो रहे हैं, समय पर नहीं है, सुबह सात बजे आप डाल नहीं पा रहे हो। क्यों? बोले सो रहे हैं, कौन नींद डिस्टर्ब करके जाएगा कचरा डालने के लिए। ये छोटी छोटी चीजें अगर देखी जाएं तो यही हमारी पर्यावरण के लिए बहुत उपयोगी होती हैं और जीवन के लिए उपयोगी होती हैं। और इस पाठ के माध्यम से एक पर्यावरण के लिए हमें बहुत बड़ा संकेत दिया जा रहा है। यहाँ पर उन्होंने देखिए स्वार्थ अंधों में यहाँ दीर्घ संधि हो गई, मानवः में बहुवचनांत रूप लगा हुआ है, नाशयति कर्मवाचक की क्रिया है, लटलकार प्रथम पुरुष एक वचन का। स्वलाभाय में चतुर्थी विभक्ति का एक वचन है, बहुमूल्यानि में प्रथमा का बहुवचन है, वस्तुनि में भी प्रथमा का बहुवचन है, नाशयंती में बहुवचनांत रूप लगा हुआ है, नाशयति नाशयतः नाशयंती। यंत्रागाराणाम तो यहाँ पर भी षष्ठी का बहुवचन है और यंत्र प्लस आगाराणाम तो यहाँ दीर्घ संधि भी है। विषाक्त में विष प्लस साक्त, विष प्लस साक्त, तो यहाँ पर भी हमारा क्या है, विषाक्त लिखा हुआ है। ठीक, नद्याम में सप्तमी का बहुवचनांत रूप, एक वचन रूप है, निपात यंती में बहुवचनांत रूप है, तेन में तृतीय विभक्ति लगी हुई है। मत्स्यादि नाम में षष्ठी का बहुवचन, जलचराणाम में षष्ठी का बहुवचन, छड़े नई में वृद्धि संधि, भवती में लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन, जायते में जन्मना जायते, जा धातु लगी हुई है। मानवाह प्रथमा का बहुवचन है, तस्मात् में पंचमी विभक्ति। स्वार्थ अंधई मानवा, स्वार्थ में अंधे मानवी के यहाँ तृतीय का बहुवचन रूप है। सर्वेषाम में षष्ठी का बहुवचन, यहां पर भी कर्त्री हमारा शब्द है, जैसे नेत्री शब्द होता है वैसे ही कर्त्री शब्द है, और यहाँ पर हमारा बना हुआ है स्त्रीवाची शब्द है संभवंती, तो यहाँ पर भी आपका बहुवचनांत रूप है। चिंतनीयम में अनियर प्रत्यय लगा हुआ है, प्रतिभाति, प्रतिभा में तिप प्रत्यय प्रतिभाति बन गया है प्राउपसर्ग पूर्वक। शब्दार्थ देख लीजिए, शब्दार्थों में हम लोग चलेंगे आगे। आगे देखिएगा, स्वार्थ अंधों का मतलब होता है स्वार्थ से अंधे अंधे, और यंत्रागाराणाम मतलब कारखानों के, नद्याम का मतलब नदी में, मत्स्य आदि नाम का मतलब मछलियों आदि के, अपेयम मतलब ना पीने योग्य, विनाश कर्त्री का मतलब विनाश करने वाली, और आवृष्टि का मतलब सूखा, आवृष्टि का मतलब सूखा। वर्धनाय का मतलब बढ़ाने के लिए, और निर्विवेकम माने विवेक रहित, और वृक्ष कर्तनात् का मतलब वृक्षों को काटने से, वृक्षों को काटने से। अर्थ देखेंगे, अर्थ में क्या दिया हुआ है। परंतु स्वार्थ से अंधा मनुष्य तो आज पर्यावरण का नाश कर रहा है। थोड़े लाभ से मनुष्य बहुमूल्य वस्तुओं का नाश करते हैं। लोग कारखानों का जहरीला जल नदी में गिराते हैं, उससे मछलियां आदि का और जलचरों का क्षण भर में ही नाश हो जाता है। नदी का जल भी सर्वथा न पीने योग्य हो गया है। मनुष्य वन के वृक्ष व्यापार बढ़ाने के लिए विवेकहीनता से काटते हैं, उससे सूखा बढ़ता है और शरण रहित वन के पशु गांव में उपद्रव करते हैं। वृक्षों को काटने से शुद्ध वायु भी संकट से युक्त हो गई है। इसी प्रकार स्वार्थ से अंधे मनुष्य के द्वारा विकृति को प्राप्त प्रकृति ही सबका विनाश करने वाली हो गई है। पर्यावरण में विकार हो जाने पर अनेक रोग और भीषण समस्याएं पैदा होती हैं, वह सब अब चिंतनीय लगता है। क्या लगता है? चिंतनीय लगता है। चलिए आगे बढ़ेंगे। आगे देखिएगा, इसका चौथे नंबर का पैराग्राफ है। चौथे नंबर का पैराग्राफ हमारा क्या कहता है, ध्यान से देखें। लिखा हुआ है, धर्मो रक्षति रक्षता इत्यार्ष वचनम पर्यावरणम रक्षणम अपि धर्मस्यैवांगमिति ऋषया प्रतिपादितवन्तः। अत एव वापी कूप तडाग आदि निर्माणम देवायतन विश्राम गृहादि स्थानापन स्थापन्नश्च धर्म सिद्धि स्त्रोतो रूपिणे अंगीकृतम। कुक्कुरः सूकर सर्प नकुलादि स्थलचराः मत्स्य कच्छपा मकर प्रभृतयः जलचराश्च अपि रक्षणीयाः। यत ते स्थलमलानाम अपनोदितम। जलमलानाम अपहारिणश्च प्रकृति रक्षया एव लोक रक्षया संभवति इत्यत्र नास्ति संशयः। देखिए यहाँ पर भी हमारे कहते हैं कि धर्म की रक्षा करना ही क्या है, धर्म की जो रक्षा करता है और धर्म उसकी रक्षा करता है, धर्मो रक्षति रक्षता। जो धर्म की रक्षा करता है धर्म उसकी रक्षा करता है। ये किसका वचन है? आर्ष वचन, ऋषि मुनियों के वचन है, आर्ष वचन विद्वानों के वचन है। धर्मो रक्षति रक्षता इति आर्ष वचनम, यह हमारे विद्वानों के, ऋषियों के, आर्षों के, आर्यों के वचन है, आर्ष वचन है। जो धर्म की रक्षा करता है धर्म उसकी रक्षा करता है। और पर्यावरणम रक्षणम अपि धर्मस्य वांग्मयम इति, और पर्यावरण की रक्षण रक्षा करने में भी धर्म का एक बहुत बड़ा अंग है। हमें धर्म की रक्षा करनी चाहिए। फिर इसलिए ऋषिया प्रतिपादित बनता, ऐसा हमारे ऋषियों ने कहा है कि हम धर्म के द्वारा हम क्या कर सकते हैं, मानवों की रक्षा कर सकते हैं। तभी मानवों की रक्षा होती है जब हम धर्म की रक्षा करते हैं। अतएव वापी कूप तडाग आदि निर्माणम, मतलब जैसे बात करें हम कि जरूरी नहीं है कि आप पर्यावरण की रक्षा किस प्रकार से करते हैं। पर्यावरण की रक्षा अनेक प्रकार से की जा सकती है, जैसे वापी, नहर आदि, कूप, कुएं आदि, तडाग, तालाब आदि आदि का निर्माण करके देवायतनम विश्राम गृहम आदि स्थापनम च, और देवायतन आए हुए हमारे जो लोग होते हैं उनके लिए विश्राम गृह आदि की स्थापना करना धर्म सिद्धि स्रोता रूपेण अंगीकृतम, और धर्म सिद्धि के लिए स्रोतों के रूप से क्या है, अंगीकृत करना होता है। जैसे कुकुरः, सूकरः, सर्पा, नकुल आदि स्थलचरा, पृथ्वी पर रहने वाले, जैसे कुत्ता मतलब सुअर, वो कुत्ता मतलब स्वान, कुक्कुर माने कुत्ता, सूकर सुअर, सर्प सांप, नकुल नेवला आदि ये स्थलचर है, पृथ्वी पर रहने वाले। मत्स्य मतलब मछली, कच्छप माने कछुआ, मकर मतलब मगरमच्छ, प्रवितया जलचरा, और यह जलचर, इनका सबका आप ही रक्षणीय, ये भी हमारी पृथ्वी की पर्यावरण की रक्षा करते हैं। कैसे करते हैं? यतः ते स्थल मलाना, बोले जैसे ही वे ये मस्त स्थल मलाना, पृथ्वी पर स्थापित जो मल आदि होता है, इन सब का क्या है, ये सर्प, नेवला, सुकर, कुक्कर, इनका सबका क्या करते हैं, सफाया कर देते हैं। मल आदि जो पड़ा होता है, गंदगी पड़ी रहती है, यही तो सब पृथ्वी से साफ करते हैं। अपनोदितम जल मलानम, और जल में युक्त जो मल आदि होता है, जो गंदगी होती है, वो सब ये कहते हैं क्या, कौन, मत्स्य, कच्छप, मकर आदि, इसका क्या कर देते हैं, सफाया कर देते हैं। अपहारिणश्च, अपहरण कर लेते हैं, निवारण कर देते हैं। प्रकृति रक्षया एवं लोक रक्षा, प्रकृति की रक्षा ही लोक रक्षा है, लोगों की रक्षा है, पृथ्वी की रक्षा है, संसार की रक्षा है, संभवती होती है। इत्यत्र नास्ति संशय, इसमें कोई संशय नहीं है, इसमें हमें संशय नहीं करना चाहिए, क्योंकि पृथ्वी की रक्षा अगर करना है, लोक की रक्षा करना है, तो हमें प्रकृति की रक्षा करनी चाहिए, प्रकृति की रक्षा करनी चाहिए, प्रकृति तभी हमारी रक्षा करेगी। थोड़ा व्याकरणात्मक टिप्पणी को देखें, देखिए सरलार्थ व्याकरण विवेचनम चा, व्याकरणात्मक टिप्पणी पर देखेंगे तो धर्म, यहाँ प्रथमा का एक वचन है और विसर्ग संधि लग जाएगी तो यहाँ उत्त संधि हो जाएगी। धर्मो रक्षति, रक्षति रक्षता रक्षन्ति, तो ये लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप हो जाएगा। फिर रक्षितः, तो यहां पर भी हमारा रक्षितः कहाँ का द्विवचनांत रूप है। इति इति आर्ष वचनम, तो इत्यार्ष वचनम यहाँ यण संधि हो जाएगी, ध्यान रखिएगा। कैसे यण संधि हमारी होगी, इति प्लस आर्ष वचनम, इत्यार्ष वचनम, इत्यार्ष वचनम, ई के स्थान पर या आदेश होकर के यण संधि यहां पर हो जाएगी। इत्यार्ष वचनम पर्यावरणम रक्षणम अपि, तो पर्यावरण रक्षणम अलग हो जाएगा, अपि अलग हो जाएगा। धर्म, तो आप ऐसे कर देंगे, धर्मस्य षष्ठी विभक्ति लग जाएगी, एव अलग हो जाएगा तो वृद्धि संधि हो जाएगी, अंगम इति, अंगम अलग हो जाएगा तो यहाँ दीर्घ संधि हो जाएगी, धर्मस्य एवांगम इति। ऋषिया में ऋषि ऋषि ऋषया, तो बहुवचनांत रूप है प्रथमा का। प्रतिप्रा-, प्रतिपादित वंतः यहाँ बहुवचनांत है। वापि कूप तडाग आदि निर्माणम, तडाग तालाब आदि निर्माणम, दीर्घ संधि विश्राम गृह आदि, तो यहाँ दीर्घ संधि, यहाँ चाहे व्यंजन संधि, धर्म सिद्धे है षष्ठी का एक वचन, रूपेण में तृतीया का एक वचन, कुकुरा सर्पा नकुल आदि, तो दीर्घ संधि लगी है स्थल चरा में प्रथमा का बहुवचन, और यहाँ पर प्रभितया में भी प्रथमा का बहुवचन रूप है। जल चराश्च, तो यहाँ प्रथमा का बहुवचनांत रूप लगा है। रक्षणीयाः, तो प्रथमा का यहाँ बहुवचनांत रूप है। ते सह तौते, ये भी हमारा बहुवचनांत रूप लगा हुआ है। स्थल मला नाम षष्ठी का बहुवचन, अप अपनोदितान नो नो दिनः, तो बहुवचनांत है जल मला नाम में षष्ठी का बहुवचन। अपहारिणश्च, तो यहां पर भी विसर्ग संधि। प्रकृति रक्षया तृतीया का एक वचन, लोक रक्षा संभवति, संभवति सम उपसर्ग है, भवति भवतः भवन्ति इत्यत्र में दीर्घ संधि, वो यण संधि, इति प्लस अत्र ना अस्ति दीर्घ संधि है, ना प्लस अस्ति संशय, बोले इसमें कोई संशय नहीं है।
शब्दार्थ देखिएगा, शब्दार्थ में क्या दिया हुआ है? देवायतन, देवायतन का मतलब मंदिर और प्रतिपादित वंतः माने निर्धारित किया गया, अपनोदिनः माने दूर करने वाला, संशया माने संदेह, कच्छपः का मतलब कछुआ, मकरः मतलब मगरमच्छ, सूकर माने सुअर, सूकर का मतलब सुअर, नकुल मतलब नेवला, आर्ष वचनम मतलब ऋषियों के वचन, आर्ष वचन मतलब ऋषियों के विद्वानों के वचन। अर्थ देखिएगा, अर्थ में क्या दिया हुआ है? रक्षति धर्म रक्षा करता है, रक्षित धर्म ही रक्षा करता है, ऐसा ऋषियों का वचन है। पर्यावरण का रक्षण भी धर्म का ही अंग है, ऐसा ऋषियों ने निर्धारित किया है। इसलिए वापी, कुआं, तालाब आदि का निर्माण और मंदिर आदि विश्राम गृह आदि की स्थापना धर्म की सिद्धि के स्रोत रूप से स्वीकार किए गए हैं। कुत्ता, सुअर, सांप, नेवला आदि स्थलचर और मछली, कछुआ, मगरमच्छ आदि जलचर भी रक्षणीय हैं, क्योंकि वे भूमि की गंदगी को दूर करने वाले और जल की गंदगी को दूर करने वाले हैं। प्रकृति की रक्षा से ही लोक रक्षा संभव है, यहाँ संदेह नहीं है। यहाँ क्या नहीं है? संदेह नहीं है, और इसमें हमें कभी संशय नहीं करना चाहिए। चलिए, आज की क्लास हमारी यहीं तक रहेगी और हम लोगों ने पर्यावरणम का द्वितीय भाग पूरा कर लिया है। ध्यान रखिएगा, आप लोगों ने प्रथम भाग भी पढ़ा है और द्वितीय भाग। अब पूरी कहानी को एक बार अपने दिमाग में बहुत अच्छे से रिवाइज करिएगा, क्योंकि अब जो हम इसके बाद लाने वाले हैं वो रहेगी आपका अभ्यास कार्य, मतलब एनसीईआरटी सॉल्यूशंस। हमारा पर्यावरण से संबंधित जो भी अभ्यास कार्य होगा उसको हम बहुत अच्छे से करेंगे, लेकिन अगली क्लास में, तो ध्यान रखें। और हाँ, आपको मैं बता दूं, चिंता करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्योंकि Magnet Brains के द्वारा कक्षा सातवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक की hindi medium और इंग्लिश मीडियम के बहुत ही सुंदर तरीके से नोट्स भी तैयार किए हैं। वो नोट्स आपकी परीक्षा में उत्कृष्ट और उत्तम अंक लाने में आपकी मदद करेंगे, तो आपको जल्दी से संपर्क कर लेना। क्यों? संपर्क करने का सूत्र आपके लिए क्या है? लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जैसे ही नीचे जाएंगे तो ई नोट्स और ई बुक्स की संपूर्ण जानकारी आपको वहां से प्राप्त हो जाएगी। और आपको बाकी मालूम है कि Magnet Brains आपको hindi medium और इंग्लिश मीडियम, सीबीएसई के, UP board, Bihar board, MP board, समस्त बोर्डों का आपको क्या है यहाँ पर बहुत ही विधिवत तरीके से अध्ययन अध्यापन का कार्य करा रहा है। तो मस्ती के साथ आप लोग पढ़ते रहिएगा, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, और हाँ, जो चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले तो सब्सक्राइब करना है। ध्यान रखिएगा। फिर मिलते हैं अगली क्लास के साथ। जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।